नमस्कार और आदाबाद से नीचे रे जन्वरी के 25 तारिक पेश्याब के लिए सालदीन के खबरे मेनस्टेरीफन फॉलक्स खसंथेट और बिरो अपनबारा खसंथेट स्वरख बे ओखे यह दोनों जन्ता को साधान किये हैं और यह बताए है कि जो इस वक्त दिंगे का मामला है यह दिन पे दिन सुरिनाम देश में बढ़ता जाता है यह मच्चर यह मुष्खीत दिंगे मुष्खीत जो है जिससे यह दिंगे बिमारी आपको हो सकता है यह दिन पे दिन और ज्यादा होते जा रहे हैं काफी मल्डिंग आई है पिछले दिनों में इसलिए लोगों को सौधान किया गया है वैसे पिछले साल देश दंबर 2019 से दाक्तर सीकन हैसन लबराटोरिया और पॉली क्लिनिकन को कहा गया है इस पर घौर करने के लिए और यह दिनगे फिरिस अगर आप किसी के पास महसूस करें तो अगर यह वक्त पर पता चल जाए तो इसका सही इलाज और वक्त पर इलाज हो सकता है और यह भी कहा गया है बे ओखे के तरफ से कि यह मैल्दिंग बे ओखे तक पहुचा देने के लिए बे ओखे को इसके बारे में जानकारी देने को बे ओखे यह हमें जानकारी दिये है कि इसके लिए यह दिंगे फिरिस के लिए कोई फक्स है या दवा अभी तक नहीं है तो पानी जो है जो किसी चीज में पानी है तो इसे आप खाली केजिए या इसको धक कर आपको रखना है वैसे हम आपको ये भी बताना चाहते हैं कि पिछले साल से अगर देखा जाए तो साल भर जो त्वेद आवजन में खंतीन था उतना ज्यादा देखा खफाले मालूम नहीं था जीतना 10 तारीक जनवरी इस साल तक योगि इस साल 10 तारीक जनवरी तक 67 तखफाले ये आगे आए है कि लोगों को देखे-देखित ये देखे बिमारी ये देखे-फियरेस है बे-उख़ी के तरफ से होफ, जो हे वर नइमत होफ, एपी देमलोखी का बे-उख़ी का रजेस और ही बताते है कि ज्यादा तोर पर मेल्दिंग पारामारी वह से आए है बिललॉंक के बारे में नहीं पता है अभी तक वहां से कोई मेल्दिंग नहीं आए है दिंगे फियूरेस का वैसे ये दिंगे एपिदिमी जो है अगर होगा तो आप क्या खुद कर सकते हैं? हम आपको बता चुके सबसे पहले बूद ब्लाटसन आपको नाश करना है जहां पर पानी रखा हुआ है या जिस चीज में पानी जाकर बाइच आते हैं जैसे मोतरगाड़ी का तायर, फास, ब्लूम पोतर का जो अंदर लेखर होते हैं आप इसे हटाएए इसे फेक दीजे और भी ये कहा गया है कि आप ऐसे कपड़े पहरिये जो आपके बदन ज्यादा तोर पर धक डेगा और मुस्कीत जल जो है मुस्कीत लोशन या स्प्रेई आपको इस्तमाल करना है ज्यादा तोर पर इसे आप इस्तमाल कीजिए और ये भी कहा गया है मुस्कीत खास रखने के लिए के बारी किर्की के आगे आप मुस्कीत खास जो है रखिए वैसे यभी हम आपको बताना चाहते है कि कैसे आपको पता चलेगा दिंगे बीमारी के बारे में ज्रैदे दिन धता पर लोगों को बुखार होता है बुखार से शुरू होता है तो अगर कुछ दिनों तक आपको बुखार है तो इस、、र ज़रूर घार करना लेकर इसके इलाव और क्लाख नहुंसकता है, मिसलिक है, ब्राकन, उत्सलाग अप्ते हुड़, हुफटपें, पें अग्तर अगबॉलन, स्पीरपें, और भी गवरिखस्प्रें, और रूट-पार्श अप्ते हुड़ करना है, अगर आप इसमसे कोई भी ये क्लाख याप मह अगर चेजाऑ, ये सब्वेगं, प्ते हुआ है, जी सब्वेज को जब भी क्लाख ये क्लाश, कर अपलिजी सुरिणामें, को जी विवएग आप इसमा शपीत्सव का अरो घ्ये है, अगरो गुछल सहुआ है, इसमें 50 अगरो येजिए, 75 प्रो वाऑंश और 80 घ्थ आप इ और ये इस्तमाल किया जाएगा क्रिमिनालिटेट को नाश करने के वास्ते ये तमाम जो गाड़ी है मोटर फीट्स और फिट्सन पोरी तरह से तयार किया गया है और ये तयार है इस्तमाल करने के लिए इस पर बस्तिकरिंग है और ये रेडी है इस्तमाल करने को पॉलीस के वा पुलीस जब वहाँ पर पहुंचे है, खोजबिन से पता चला, 43 साल का रजेंदर कुमार S का लाश है, दाक्तर को लोग वहाँ पर रब लाए है, तो दाक्तर को आने के पाद डाक्तर ये कहे है कि इस आदमी का दिहान हो गया है, खोजबिन से अभी तक पता नहीं चला है कि इ तुरवेट वोन राम तर 2020-2020 की बारे में, और ये कानून जो है, मंगर के राद को चर्चा करने के बाद, ये 29 अलगमेन स्टमन के साथ पास हुआ है, पंचगर में, फेहाँ पेई, नपेई, पेईल, और दू इस कानून के लिए अपना वोट दिये है, आबब जो है, स्टम नहीं आएगा गरीब लोगो के लिए, और ये गरीब लोगो के लिए कोई हल नहीं, क्योंकि बहुत ही असानी से इन लोगो को घर से निकाला जाता है, ये कानून जो है, इसका इनिशाटीफ नेबर्स थे, ये फर सीमोन्स और रोसली कोटिनो, दोनो एंदी पेगा है, जिस वहाँ पर वो फुखेरन फोशेतर था, ये कानून जो है, लोग बदल दिये हैं, और अब सीमोन्स कहते हैं, कि फेरहूर्दर्स जो है, माकान का मालिक ही, जो माकान किराया पर देते है, ये सब को रेखतर के पास, जच के पास जाने के जरूरी नहीं है, अगर किसी को आप दो क्यों सकते हैं, वैसे पुराना कानून से, पुराना कानून के मताविक एक रेखतरलग फवनस के सरूरी था, किसी को घर से निकालने के लिए, लेकिन अब ऐसा नहीं है, वैसे अगर आपके घर पर कोई है, आपके घर माकान में कोई रहते हैं, तो एक हुर कामेसी जो अ लोगों के पास आप जा सकते हैं और जच के यहाँ पर कोई जरूरी अब नहीं है किसी को घर से निकालने के लिए जच के पास जाने के जरूरी नहीं है लोगों को डढ़ने के जरूरी नहीं है कि महना के बीच में मालिक आपको ये कहेगा कि महना के अंत में आपको और यह जो रकम है तै होता है, इन्फलाथसी को देखकर और आप यूही पैसा नहीं बढ़ा सकते हैं, पहले यह भी देखा जाएगा कि माकान जो है जो आप किराया पर लेते हैं, इसमें कुछ और लोग बनाए है, कुछ और मरमत हुआ है या नहीं, कुछ बदलाव आई है माकान आधार पर जो किराया का पैसा है जो बसक्टा जो कुछ आता है, इस सी यह पत्या सकता है, और अगे माकान-किराया पर किसी को यह अप कुछ अमहाना है, यह वी देखकर दखकंता है, आप किराया में आप किराया ले सकते हैं, यानि हूर बद्राख ले सकते हैं, अगर किसी को किराया पर आप देंगे माकान, तो फ्रेम द फालुटा में स्रिफ इन लोगों से आप फ्रेम फालुटा ले सकते हैं, वैसे वीदेशी पैसा, सुरी नाम देश के पैसा, सर्दे में आपको किराया पर माकान देना चाहिए. मिनिस्टर हुफदराथ इस दिनों में कुछ खुलासा लाए है फंत्रिक के समस्या में. फंत्रिक जो गौवरनर था, संद्राल बंक फंसुरी नाम का, आपको पता है कि इनके बारे में काफी चीज़े कहा गया है. अप मिनिस्टर हुफदराथ ने बताए है कि गौवरनर फंत्रिक इनको अप इस्तीफा दिया गया है, अंसलख से भेजा गया है और एरफॉर अंसलख यानि इज़त के साथ इनको अंसलख से नहीं भेजा गया है. कुछ जानकारी मिनिस्टर हुफदराथ हमें दिये है और वो यह है कि कुछ डॉकिमेंस इन लोगों के हाथ लगे है कि दो बहुत ही महंगा मोटरगाडी इंपोर्ट हुआ है संत्राल बंक फंसुरिनाम के जरीए और यहां पर ओफर फक्टूरेरिंग के बात है, मतलब जित जो है पेखी के हवाले किया जाएगा यह देखने के लिए कि इसमें एक स्ट्राफरेख्टलग अंदर शुक आएगा या नहीं वर नेमन गौविनर जो है इनको अंसलख से नहीं भेजा गया है और इनको कहा गया है यह अंसलख तो लिये है लेकिन यह अभी तक अकसप्ट नहीं हुआ है स्विकार नहीं हुआ है, इनको फरलॉफ से भेजा गया है, इन्होंने ये मान लिया है कि इन्होंने भी गलत काम किये है, इन्हों पर खड़ो पे स्विकार करते हैं कि इन्हों ये भी गलत काम किये है, इस वख बंक का जो लेडिंग है, बागदोर तीन दिरेक्टर जो वहां क ये सब्समाले है. ये दो जो महिंगा मोटर गाली इंपर्ट वा ही, संत्राले बंक वन सुरिनाम किसरी, वी कि ये व्रीस्टेञ भाइन वाइने व्रेंगे रहा रहा ही, और ये भी लोगो को वी कहीए. दस्टारी में को पैसा भाइन ही, एक खब 15 द लेक्सुस के लिए 280.000 USD के लिए और जो रेंजरोफर है इसके लिए 285.000 EUR भरा गया है कीमत जो हे रकम ये वार्द जो हे, जो बंक इसके लिए भरे है बंक जिस गारी के लिए जो पैसा जो कीमत दिये है इसका कीमत और कम है और ये भी सामने लाया गया है, ये भी मिनस्तर हुफदरात ने बताई है वैसे अंटी दातेरिंग के भी बात है, कागज़ाद पर जो है डॉकिमन्स जो है इस पर 13 तारीक जिन्वरी का दिन तारीक लिखा गया है लेकिन ये जो लेनिंग लिया गया है, जो गाड़ी खरीदने के लिए फंट्रिक लेनिंग करसा लिये है बंक के पास, ये नेहंतीन और खुस्स पिछले साल हुआ है और ख़दलत नेमान ने ये इकरार किया है, कि वो दो लोगों को इजासत दिये थे ये जो दात्म है, इसे बदलने के वास्ते अभी तक फंट्रिक को पैसा वापस नहीं चुकाई है, पैसा नहीं भरे है ये रेंज रोफर जो है, अभी तक ट्रिक के पास है और जो लेक्स से ये दिरेक्टराथ नच्छनाल फैल खैट के हवाले किया गया है दूसरा मामला ये त्रिक के सिलसले में है, कि ये औरियॉन के बारे में एक बद्रैफ जो है, फंट्रिक का बद्रैफ जो है, ये पता चला है कि यहाँ पर काम के लिए काफी पैसा लोगों को भरा गया है आखटीन नौवेंबर तक, बिछले साल 2018 नौवेंबर तक, 8 मिलियोन SARD और यौन को भरा गया है और सवाल किया गया है, कौंट्राक्तन जो एक बद्रैफ के साथ दस्तखत किया गया है प्रोयबर्यक्तन ये कौंट्राक्त जो बद्रैफ से दस्तखत हुआ है इसमें लिखा गया है कि अगर ये काम जारी नहीं होगा, ये प्रोयक्त जो है ये जारी नहीं होगा, तो भी पैसा भरना चाहिए, पैसा तो भी भरना चाहिए और हम यह 2.5 मिल्यून उरो के बात करते हैं, जो भरा जाएगा, भरा गया है, ये भरा जा चुका है, 2.5 मिल्यू कोस्ते के वास्ते, एक रकम जो है 1.3 मिल्यून का ये अभी तक नहीं पता है, ये पैसा कहां पर है, इस पर खोजबीन हो रहा है, वैसे हंस बॉसर, जो है मैनेजिंग पार्टनर, क्लेर फिल्ट का, बेल्जिम, एन्फी का, ये एक बेल्गी से कृंट, दे संदार्ट के और हुफदरात ये बताते है, कि नौ महने के अंदर 2.5 मिल्यून पैसा जो है, ये भरा गया है, ये बालखिस बद्रैफ को, मिनस्टर ये भी कहते है, कि सवाल किया जाता है, कि क्लेर फिल्ट के ये जो कॉंट्राक्टन दस्तखत हुआ है, इस बारे में सवाल किया गया है, और खोचबिन वो करते है, उनका ये कहना है मिनस्टर का, कि इस बारे में उने कुछ नहीं पता था, लेकिन बर्ज कहते है कि मिनस्टर को ये कॉंट्राक्टन के बारे में पता था, इनको पता था, एक्स गॉफ़नर जो है, फंट्रिक और दिरेक्सी जो है, सेंट्राल बंक का यह सब दस्तखत किये हैं लेकिन यह जो कॉंट्राक्टन के बारे में हुफदरात कहते हैं उन्हें कुछ नहीं पता है और भी कुछ मामला है और इस बारे में अभी खोच बीन जारी है खोच बीन हो रहा है अख देसेम्बर स्ट्रफ प्रोसेस यह है प्रिस्डेंट एसी ब लेकिन हम आपको यह बताना चाहते हैं कि यह मुकद्मा जो है जारी नहीं हुआ है यह मुकद्मा लोग इसका खुलासा किये है शुरुबात किये है रहतर ने बहुत अश्रसे इनका नाम खबॉर्तदादिम और बरूप कौंसे काम यह करते हैं यह पूछे हैं और उसके बा मुझूद नहीं था इसलिए यह जो रख्ट साख है यह अब टाल दिया गया है एनंदर तक मार्थ को जारी होगा कुछ अंदी पेटोपर्स साल में मौझूद थे और भी कुछ ना बस्तांद जिन लोगों का हत्या होगा था देजंबर में त्वें तक तक में इन लोगों क परिवार वहां साल में मौझूद था काफी शांती पूर्वक सभी कुछ होगा है यह भी कहा गया है और यह सितिंग लगभग 6 मनित तक स्रिफ था वैसे यह फरस्यत प्रोसदूर शुरू हो गया है और एर्विन कनाय जो बाउतरश का वकील है इन्होंने कहा है कि अगले सि क्रैसराथ ऐसा मांग करेगा तो इनका क्लियन जो है बाउतरश वहाँ पर जरूर जाएगा क्रैसराथ सितिंग के बाद बाउतरश काफी लोगों को लोग पुकार किये थे वहाँ पर आने को इनका साथ देने के लिए तो बाउतरश क्रैसराथ सितिंग के बाद ऑन अफ अं अंति लाने के वास्ते हैं. हुखो एसेट जो वकील है नाब स्तान दन अख दिजमबर 2 अंतख तक का कहते है कि प्रेसिदेंट इसी बाउतर्श जो है यह शक्स जो है बाउतर्श जो है यह जो पद्वी है प्रेसिदेंट का इस पर उन्हें बहुत अफसोस है कि उन्होंने कलंक लगायी है कि वो प्रेसिदेंट था और गए है क्रैसराग के सामने यह बहुत अफसोस का बात है यह हुखो एसेट ने कहा है इनको यह कहना है या मानना है वो बताना चाहते है जंता से कि प्रेसिदेंट यह जो है देशी बाउतर्श वो प्रेसिदेंट के पदवी पर है लेकिन ये परशोन जो शक्स है बहुत रशे ये प्रेसिदेंट नहीं है वो प्रेसिदेंट के पदवी में है अम्त में है लेकिन खुद ये परशोन में परशोन लग ये प्रेसिदेंट नहीं है और उसके बाद बहुत रशे ये भी कहा ह यह है ताकि यह अपने आपको आने वाले चुनाव 25 तारिक मैय 2020 इस साल में कैंडिडी नहीं थराये फिर से इसलिए इनको लोग इस पद्वी से हटाना चाहते हैं इसलिए यह फॉनस लोग इनके लिए लोग यह फाइसला लिये है यह फॉनस इसलिए है लेकिन उन्हों रखा क्योंकि इसका फैसला जन्ता के हाथ में है प्रेजिडेंट क्राइक सराथ का सेंचा फाल सें मॉंद नौर चे मनीत का यह रिकॉर्ड सेटिंग जो था यह जरूर कहा है कि बाउत शुको एन अदर तक मार्थ को रेख्ट साल में मौजूद होना जरूरी है उनको फिर से आना जिवेरा जरूरी है आने वाले चुनाओ जो मेंके 25 तारी किसी साल में होने वाले हैं, 25 नया STEM विरोज रखा जाएगा जनता के लिए आसान करने के लिए, काफी भीर जो रहते है STEM विरोज के पास इसे लोग इसमें हल आए हैं, और ये कहा गया है कि देशपर में 25 और नया STEM विरोज आने वाले हैं स्टाइट सॉली का डिरेक्टर और फक बॉन जो है, अपने मजदूर ये स्टाइट सॉली के मजदूर कारी करता जो यहां पर काम करते हैं, इन लगों को गरेंटी दिये हैं, कि जो आफवा, जो रूमर्स, जो है, खरुखतन जो है, जो बाते पहलाया गया है, जनता के अभी हाली में तेल मिला है, यह आंदेलन बेचा जाएगा, यह बिल्कुल सच बात नहीं है, दिरेक्टर और बॉन तिये कहा है, स्टाइट सॉली का, यह स्रीफ जनता के अंदर आशंती फैलाने के लिए ऐसा बाते कहा जाता है, लेसली 38, जो एक्स कापीतेन है, रेडी दो बिमार था और इनका देहान बीते हुए बेफे को हो गया है, यह फोर्शी तरवी था फरेनखेंग वन इनहीं से दोरब सोगदन इन सुरीनाम का, इनका उमर 45 साल के हुए है, लेसली 38, जो है, पैतालीस साल के आयू में इनका देहान इसी हफता हो गया है, मनोच कुमार मोहन पचास साल का एक एकस पोलिट सी आक है, अखें, पुराना सिपाही का आत्मी, जो है, इनका देहान हो गया है, कुछ गुंडों ने इस पर गोली चलाया है, और यह हाथा हुआ है, वेलखदाख आ वेख में, एक बरबर शोप में, दो गुंडों जो है, जो बरबर शोप में चिन लिये है, और मोहन से इनका गारी का जो चाबी है, मांगा गया था, लेकिन वो ऐसा करनी के लिए तयार रही था, और यह हो सकता है, कुछ हाथा पाई हुआ है, और गुंडों ने इनके पेट पर गोली चलाया है, और इसका दिहान वहीं पर हो गया है, पुई से कल यह गारी से चोर वहां से फरार होए थे, जो गोली चलाया है मोहन पर, मुमकिन यह गारी कल सुब को मिला है, इस गारी में चौबीस साल का एफदी मौजूद था, गारी के साथ पलीस के हवाले इने किया गया है, गारी कब से मिलिया गया है, और यह आदमी जो मिला है गारी में ये इस वक्त पुलीस के ये रास्त में है ये बहुत अफसोस के बात है कि मनुच कुमार मोहन पचास साल का ये शक्स इनका देहांट हो गया है आज जन्वरी के 25 तारिक शिनीस निवियार है चानीस लोग अपना नया साल मना रहे है तो खुशी का दिन सरूर है सुरी नामदेश के जन्ता को मुबारिकवादी बढ़ाई आए लेकिन खास दार पर चानीस लोग जो काफी है सुरी नामदेश में इन लोगों को मुबारिकवादी बढ़ाई आ हम देना चाहते है पचले साल में आपको बढ़ाई चुके कुछ अचले हफ्ता हमें आपको बढ़ाई थे कि कुछ अक्तिवितेटन होने बाले कुछ ऐसा प्रोग्राम रखा गया है और अफंकलिकेश ब्लाइं पर और खास वात यह है तो कि crowded में आ राद में आपको यह देखेश स्टाव तो कि अचले के वईेखेश के अ ओकता कि में आपको भूलेक अचले कяс तुकछ इड़ा थे बेचाप सي मतиться को ने खुला पर तर पतान नार यहाज व four republican45 मिन, यहा टार आम यहाज को यहाज से कुछा मत उतौर पोर कतान यहाज, यहां आसपास के- यहां मत चुछने के लिए लिए की寸 हुवेग लिए किसी कुछा पर लिए जहाज को रहना यह बिलकुल मना ही यह लोगों को कहा गया है और फिर वरक शो जब रहेगा जब तक यह फिर वरक शो रहेगा पूरा उल बंत रहेगा लेकिन उससे पहले एन सैल याने एन रिख्टिंग एक बान जो है वैदन बॉस परुख का यह खोला जाएगा यातायाद क वास्ते यह भी आपको पता होना चाहिए कि ऑना फंकल कैट्स प्लाइन के आसपास जहां पर अक्टिविटाइट रहेगा यह आठ बजे से वहां का जो फरकेर हे बंत रहेगा पोलीस वहां पर मौजूद रहेगा आपको इशारा करने के लिए कहां पर आपको चलाना है और कहां पर आपको नहीं जाना है आपको यह पता होना चाहिए कि क्राइसिंग हैंक आरंस्तराद और तमारीन दलान वादरकांट और लिमा पोस्तराद और हैंक आरंस्तराद और आबरहां क्रेंस्तराद आबरहां क्रेंस्तराद जहां पर पलैस है यहां पर यह रास्ते जो हे ये सब बनत रहेगा, यातायाद के लिए, जब तक अक्रिफी तैटन खतम नहीं होगा, प्रोग्राम जशन जुल कोहा पर मनाएंगे, जब तक खतम नहीं होगा, तब तक ये रास्ते बनत रहेगा, इस पर जरूर आपको गोर करना है, हम आपको बहुत से खुशनसीवी मुब आपको बार एक बादी देते हैं, शनीस नहीं व्यार के माँ के पर, और यहां तक आज के लिए साथ दिन की खबरे, शुक्रिया, नमस्कार और खुदाफीस.